अधिकतर लोग स्वस्थ और लंबी उम्र तक जीने की इच्छा रखते हैं। दुनिया के कुछ देश ऐसे हैं जहां के लोग लंबे समय तक जीते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में 10 ऐसे देशों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां के लोग सबसे ज्यादा जीते हैं और इसके पीछे का क्या कारण है वो भी आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। अगर हम भारत की बात करें तो इस रेस में भारत बहुत पीछे है, क्योंकि भारत के लोगों की औसतन आयु केवल 68 साल है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निशांत जिंदल और आप देख रहे हैं Daily Catch. इस रेस में 10वें नंबर पर आता है Iceland. यहाँ के लोगों की औसतन आयु 82 साल होती है। ये एक बहुत छोटा और बहुत सुंदर देश है। Iceland का नाम सुनकर आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि वो कोई बर्फीला देश होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। Iceland में बर्फ से ज्यादा हरियाली देखने को मिलती है। यही कारण है कि यहाँ के लोग लंबे समय तक जी पाते हैं। इस रेस में अगला नंबर आता है Andorra का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 83 साल होती है। Andorra एक यूरोपियन कंट्री है। ये देश फ्रांस और स्पेन के बीच में स्थित है। यहाँ के लोग अपने खान पान का पूरा ध्यान रखते हैं और यहाँ पर जो है सी फूड और मांस जो है रात के खाने के लिए बहुत पसंद किया जाता है। यही कारण है कि यहाँ के लोग स्वस्थ और लंबा जीवन जीते हैं। इस रेस में अगला नंबर आता है Japan का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 84 साल होती है। Japan के लोग साफ सफाई को लेकर बहुत ज्यादा सावधान रहते हैं। वो साफ सफाई का बहुत ध्यान रखते हैं जिससे कि बीमारी नहीं फैलती। वहाँ के बच्चों को शुरू से ही साफ सफाई और अच्छी डाइट लेने के इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं। Japan की गवर्नमेंट हेल्थ के मामले में कोई डील नहीं देती और यहाँ पर अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत कानून बना रखे हैं और जो इनका पालन नहीं करता उस पर जुर्माना या फिर टैक्स लगाया जाता है। इस रेस में अगला नंबर आता है Singapore का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 84 साल होती है। Singapore बहुत ही एक सुंदर देश है। इसकी खूबसूरती देखने के लिए दुनिया भर से लोग यहाँ घूमने आते हैं और यहाँ पर भी स्वास्थ्य को बहुत गंभीरता से लिया जाता है। Singapore दुनिया के सबसे अच्छे हेल्थ फैसिलिटी वाले देशों में से एक है, इसलिए यहाँ पर बीमारी जो है कम टाइम तक टिक पाती है और यहाँ की गवर्नमेंट भी हेल्थ मैनेजमेंट के लेकर के बहुत ध्यान देती है। इस रेस में अगला नंबर आता है San-Merino का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 85 साल होती है। San-Merino एक पहाड़ी इलाके वाला देश है। यह देश उत्तरी Italy से घिरा हुआ है। वैसे तो यह देश हिस्टोरिक आर्किटेक्चर के लिए बहुत मशहूर है, लेकिन यहाँ के लोग भी Japan की तरह साफ सफाई का बहुत ध्यान रखते हैं और बीमारी से दूर रहते हैं। यहाँ के लोग मेडिटेशन में भी बहुत बिलीव करते हैं, इसलिए भी यहाँ के लोग लंबे समय तक जी पाते हैं।
इस रेस में अगला नंबर आता है स्पेन का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 85 साल होती है। स्पेन हेल्थ फैसिलिटी के मामले में दुनिया भर में 5वें नंबर पर आता है। स्पेन एक बहुत ही मौज मस्ती वाला देश है और यहाँ के लोग ज्यादा मस्ती और खुशी के साथ अपना जीवन बिताते हैं। यही कारण है कि यहाँ के लोग लंबे समय तक जी पाते हैं। इस रेस में अगला नंबर आता है Italy का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 86 साल होती है। Italy हेल्थ फैसिलिटी के मामले में दुनिया भर में तीसरे नंबर पर आता है। यहाँ के लोग ड्रिंक के तौर पर वाइन पीना ज्यादा पसंद करते हैं, लेकिन फिर भी हेल्दी फूड और गवर्नमेंट की हेल्थ फैसिलिटी के चलते यहाँ के लोग एक स्वस्थ और लंबा जीवन जीते हैं। इस रेस में अगला नंबर आता है Switzerland का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 86 साल होती है। Switzerland अपनी खूबसूरती और पहाड़ों के लिए सबसे ज्यादा मशहूर है। यहाँ के लोग काम से ज्यादा अपनी हेल्थ पर ध्यान देते हैं और यहाँ पर लोग वॉक करना ज्यादा पसंद करते हैं। इसलिए Switzerland का जो पॉल्यूशन काउंट है वो भी बहुत कम है, जो एक बहुत बड़ा कारण है यहाँ के लोगों के लंबे जीवन का। इस रेस में अगला नंबर आता है Hongkong का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 87 साल होती है। Hongkong दुनिया में सबसे अच्छे हेल्थ फैसिलिटी वाले देशों में से एक है। Hongkong में लोग खुद को लेकर के बहुत सतर्क रहते हैं। यही नहीं, Hong Kong one of the cleanest country in the world है, यानी कि साफ सफाई के मामले में भी Hongkong का कोई जवाब नहीं। शायद यही एक कारण है कि सफाई और हेल्थ फैसिलिटी के चलते यहाँ के लोग भी लंबा जीवन जी पाते हैं। इस रेस में अगला नंबर आता है Monaco का। यहाँ के लोगों की औसतन आयु 89 साल होती है। Monaco एक बहुत छोटा देश है। ये दुनिया भर में दूसरा सबसे छोटा देश है। छोटा देश होने के कारण यहाँ पॉल्यूशन कम है। दुनिया भर में सबसे कम पॉल्यूशन वाला देश Monaco ही है। यहाँ की हवा सबसे साफ होती है, जिससे बीमारी कम फैलती है और यहाँ के लोग लंबा जीवन जी पाते हैं। तो दोस्तों, यही थे वो कुछ 10 देश जहाँ के लोग सबसे लंबे समय तक जीते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आगे आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों, मैं आपसे विदा लेता हूँ। अगली वीडियो लेकर आपके लिए जल्द हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।